मद्द प्रदेश में पंचाय चुनाओं खोलेके सुप्रीम कोर्ट से आई है एक बड़ी खबर कॉंग्रेस नेता साहिया जाफर और जया ठाकुर के द्वारा मद्द प्रदेश पंचाय चुनाओं में आरक्षण में विवात खोलेके एक याच का दायर भाईती जी खोलेके सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई भाई है और अब पंद्रा दिसम्बर सबेरे साले दस बजे के लाने तै भाई है अगली तारीक और सुप्रीम कोर्ट में अधिवक्ता वरों ठाकुर ने पूरे मामले की प्यारवी करी है सुनो जरा सैयद जाफर का कह रहा है जो खुद याचिका करता है इस पूरे मामले में सुप्रीम कोर्ट में का भावाज सुनो सैयद जाफर से सेयद जाफर और जया ठाकूर की डायर रिड याचिका में आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई महारास्त सरकार और करनाटक सरकार दोनों जगों पर रोटेशन पर हुई तूटियों पर सुनवाई के दोरान मतबदेश सरकार दोरा लाए गए ओडिनेंस और बिना रोटेशन के चुनाव कराने पर भी आज चर्चा हुई जिस पर कोट ने विस्तार से चर्चा करने के लिए सुभा साड़े दस बजे 15 दिसंबर सुभा साड़े दस बजे का समय निश्चित किया है मतबदेश शरकार जो आज जिला पंचायत अध्यचों का आरच्छन करने की तारिक तैकी थी उन्होंने इस तारिक को इस्तगित करते हुए 18 दिसंबर कर दी है क्या मतबदेश की सरकार अपनी गलती का एसास कर चुकी है क्या मतबदेश सरकार को इस बात का एसास हो चुका है कि उन्होंने मतबदेश में भारती समिधान का उलंगन किया है और उन्होंने रोटेशन से चराओ ना कराकर दो साल से लगाता उमीदवारों की उमीद लगा बैठे उमीदवारों के अधिकार को चीना है संगई फॉलो करें बुंदेली बॉचार के फेस्बुक पेज को संगई फेस्बुक पेज फेस्बुक पेज को संगई फॉलो करें बुंदेली बॉचार के फेस्बुक पेज को संगई फेस्बुक पेज को झाल